आज है 25 फरवरी और इस यह समय अमरूद की कटिंग के लिए बहुत ही अच्छा समय है। वैसे पूरी फरवरी आप कटिंग कर सकते हैं, लेकिन इस बार आज के दिन भी अधिक ठंड है उत्तर भारत में। ये जो मेरा पेड़ है, ये पेड़ आप देखिए कि इस समय ये कैसा है और इससे पहले ये कितना बड़ा पेड़ था। ये lalit का पेड़ है और मेरे पूरे बाग में अब मैंने ये lalit का और एक इलाहाबादी सफ़ेदा का पेड़ रखा है, चूँकि मैं बाग की दोबारा स्थापना कर रहा हूँ। आप देखिए इस बाग में जहाँ पर ये अमरूद का बाग पर सरसों है इस टाइम, तो सरसों के बाद में मैं बाग को दोबारा लगाऊंगा पूर्ण व्यवस्थित तरीके से और इसमें कई वैरायटी के अमरूद और रंगीन आम या आम लगाऊंगा। ये वीडियो मैं क्यों दिखाना चाहता हूँ, जिन भाइयों के हाई डेंसिटी पर जो बाग लगे हुए हैं, काफ़ी की समस्या आती है। कोई कहता है मैंने दस बाई पाँच पे लगाए हुए हैं, दस बाई छः पे हैं, अगर वो आपका ताइवान पिंक नहीं है, दूसरे किस्म के अमरूद हैं, या कोई आपने एक दो पेड़ घर में लगा रखा है, तो उसे किस प्रकार छोटा ही आप रख सकते हैं। आज का मुख्य विषय ये है और उसमें क्या समस्याएं आएंगी और उन समस्याओं का क्या निदान होगा, ये मैं आज आपको बताऊंगा जल्दी से। आप देखिए कि ये पेड़ जो था एक भरपूर जो लगभग 12 फुट ऊंचा पेड़ था, काफ़ी फैला हुआ था, जो मैंने आपको दिखाया है, और इसे मैंने इतना छोटा कर दिया है। ये मेरा बहुत पसंदीदा अमरूद है और ये अमरूद किसी भी तरह की आप कटिंग कर लो, साल में दो बार आपको अमरूद मिलेंगे, एक बरसात वाले और एक सर्दियों वाले। सर्दियों वाला जो इसका अमरूद होता है बाहर से भी लाल होता है और अंदर से भी लाल हो जाता है। तो मैंने क्या किया, इसमें देखिए ये जो थी ये पिछले से पिछले साल की कटिंग थी, तो मैंने इसको इतना हेड बैक किया कि इसकी ऊंचाई लगभग साढ़े पाँच फीट ले आया मैं। जो है पाँच फुट मेरी जो लंबाई है पाँच फुट आठ इंच है, तो लगभग इतनी लिया। आप इसे और भी काट सकते हैं, यहाँ तक भी काट सकते हैं, आप इसे पाँच फुट का भी कर सकते हैं, इन शाखाओं को भी यहाँ तक काट सकते हैं और आधी छोटी कर सकते हैं। अब इसमें क्या होगा, आप देखेंगे इसे, इसकी कटिंग किए हुए मुझे लगभग एक सप्ताह हो गया है, और अगर यहाँ पर ध्यान से देखें तो यहाँ हल्के हल्के जो कल्ले निकलने लगे हैं। जब ये कल्ले निकलेंगे तो आपको इनमें तेज़ी से वृद्धि करनी है, यानी बहुत तेज़ी से बढ़ाना है। अगर आप बरसात के अमरूद लेना चाहते हैं तो इनमें अमरूद आएंगे, जितने भी कल्ले हैं सब पर अमरूद आएंगे। लेकिन अगर नहीं लेना चाहते तो उन्हें आप हाथ से हटा सकते हैं। कटिंग करने के बाद में इसमें कम से कम तने से, जो ये तना है यहाँ से दो फीट की दूरी पर जितनी अमरूद की उम्र है, अगर वो तीन साल का पेड़ है तो उससे दस से गुना कर दीजिए और इतनी गोबर की खाद डालिए। अगर आपके पास जो ऑर्गेनिक मैन्योर होता है, जिसे बोन मील भी बोलते हैं और आपका एनिमल मील भी बोलते हैं, वो भी डाल सकते हैं, या नीम की खली डालिए आप कम से कम एक किलो। और इसमें कुछ न्यूट्रिएंट डालिए, जैसे सागरिका हो सकती है या ह्यूमिक एसिड हो सकता है, वो भी आप डाल सकते हैं। अगर गोबर को आप उसमें ट्राइकोडर्मा और बवेरिया बशियाना मेटारिजियम मिला देंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। वो डालिए और नाली बनाइए, कम से कम वो नाली की चौड़ाई छः इंच चौड़ी होनी चाहिए और छः इंच, चार से छः इंच गहरी होनी चाहिए, और उसमें खाद भरकर मिट्टी से ढककर आप पानी दे दीजिए। जो मुझे सबसे बड़ी कमी लगी है, जो घर पर लोग करते हैं या अधिकतर लोगों के बागों में देखी है, कि वो जड़ में पानी देते हैं। आपको इसके तने से दो फीट दूर पानी रखना है और ये प्रबंध करना है कि तने को पानी न लगे। इसके लिए जहां तक आपने खाद डाला है, यानी दो फुट का है, थोड़ा चौतरा सा बना सकते हैं जो कि छः से आठ इंच ऊंचा हो सकता है, ताकि पानी उससे बाहर रहे तो आपका पौधा अच्छा होगा। प्रत्येक अमरूद पर, जैसे कई तरह के अमरूद हैं, उनमें वैरायटी है, उनमें इतनी अगर हेडबैक, इसको हेडबैक कटिंग बोलते हैं कि आपको पीछे लिया है, यानी पौधे की आपने लंबाई कम कर दी, उनमें इतनी गहरी कटिंग करने के बाद फल नहीं आते। तो ये आपको देखना है एक बार करने के बाद कि आपको क्या दोनों फसल चाहिए या एक फसल चाहिए। मेरे इस lalit में कितनी भी हेडबैक कर लो, अमरूद अवश्य आएंगे। अब मैं क्या करूंगा, अगर मान लीजिए अमरूद नहीं आते हैं तो आपके जो कल्ले निकलेंगे उनको आप तेज़ी से बढ़ाइए। उसमें बायो स्टिमुलेंट जो कि आपके ग्रोथ प्रमोटर होते हैं उसका छिड़काव करिए, जैसे ह्यूमिक एसिड है और आपका एक ये सागरिका है, इनका स्प्रे करिए और इसकी ड्रिंचिंग भी करिए, तो बहुत तेज़ी से निकलेंगे। और तेरह जीरो पैंतालीस जैसे नाइट्रोजन उन्हें अधिक चाहिए, उनकी बढ़वार कीजिए।
जब उनकी बढ़वार हो जाएगी तो हमें ये ध्यान रखना है मई या 30 मई तक उनको कम से कम भी दो दो ढाई ढाई फीट की लंबाई कर लेनी है। और जब 30 मई के आसपास या 15 जून तक आप उनको आधी आधी कटिंग कर दीजिए। जब वो डंडी बड़ी हो जाएंगी तो उनकी आधी कटिंग कर दीजिए और उन कटिंग में से जो कल्ले निकलेंगे, यानी यहाँ से जो शाखाएं निकलेंगी, जो शाखा बड़ी होगी उसे आधे से कट करेंगे या हल्की कटिंग करेंगे, उस शाखा में से जो कल्ले निकलेंगे उन पर आपके अमरूद आएंगे। तो ये जो तरीका मैंने बताया है, ये तरीका है कि आप अपने अमरूद को बहुत अधिक नहीं बढ़ने देते। ये जो हाई डेंसिटी पर लगाते हैं या आप घर में लगा रख लगा रखे हैं। अधिकतर किसान सर्दी की फसल लेते हैं, तो अगर आप उनकी लंबाई छोटी रखना चाहते हो तो ये उचित समय है कटिंग करने का। मैं अपना एक पौधा और दिखाता हूँ जो इलाहाबादी सफ़ेदे का है, जिसकी मैंने नवंबर के एंड में कटिंग करी थी। आइए मैं दिखाता हूँ। किसान साथियों, ये भी मेरा लगभग 12 फीट बड़ा, इतना बड़ा पेड़ था, जिसकी देखिए कितनी मोटी मोटी मैंने कटिंग करी है और इसकी कटिंग मैंने नवंबर में कर दी थी। नवंबर में कटिंग के बाद मैं यहाँ पर दो चीज़ें आपको दिखाना चाहता हूँ। इधर देखिए, ये इसका क्लोजअप दिखाइए। यहाँ पर जो ये कल्ले निकले थे ये अभी बहुत नहीं बढ़े हैं, सर्दी बहुत पड़ी है तो कुछ पत्ते इसके जल से भी गए हैं, कोई घबराने की बात नहीं है। यहाँ देखिए ये कितने दूर दूर हैं, लेकिन जब ये निकलते हैं तो ये देखिए गुच्छे में रखते हैं। ये आपको ध्यान रखना है, अगर आप हेड बैक कटिंग कर रहे हैं या पौधे का जो ऊंचाई कम कर रहे हैं तो यहाँ पर देखिए पौधे की एनर्जी के अनुसार बहुत यहाँ पर ये निकलेंगे, कल्ले निकलेंगे अधिक। अब आपको क्या करना है, ये सारे कल्ले नहीं रखने हैं, तो आप धीरे से जैसे ये है इनमें से किसी एक का चुनाव कीजिए। मैं इसको भी हटा दूंगा, इसको भी हटा दूंगा और इनमें से भी कहीं हटाऊंगा और इनमें कम से कम रखूंगा। इसका फायदा क्या होगा कि जो एनर्जी 10 कल्लों में थी वो एक या दो में आएगी और ये बहुत तेज़ी से बढ़ेंगे। ये बहुत ध्यान रखना है। जैसे ही ये थोड़े थोड़े बड़े हो जाएं, इसमें 2-3 पत्ती आ जाए तो आप इनका, इनको मतलब हल्का करिए, जिसे हम कहते हैं थिनिंग। जैसे ये देखिए, यहाँ पर मैं दिखाता हूँ, इस तरफ को देखिए, ये देखिए यहाँ पर, ये यहाँ बहुत सारे हैं। मैं इस शाखा को ले जाना चाहता हूँ तो इसको भी हटा दूंगा और जो ये उधर जा रही है इसको भी हटा दूंगा और नीचे एक शाखा रखूंगा, इस वाले को भी मैं हटा दूंगा। तो हमारा क्या होगा, यहाँ पर देखिए अब ये कितना अच्छा हो गया, कितनी जगह है, 1 2 3 4 और ये 5 6 कल्ले मैंने शाखाएं रख ली। ये 6 शाखाएं मेरी जब इतनी बड़ी बड़ी हो जाएंगी इसमें मुझे कोई उम्मीद नहीं है कि इसमें अमरूद आएगा, इलाहाबादी सफ़ेदे में नहीं आता है अगर बहुत गहरी कटिंग करते हैं तो। ये जब इतना बड़ा हो जाएगा, और ये अभी मार्च अप्रैल मई तीन महीने हैं आपके पास, तीन महीने में ये अच्छा खासा बड़ा हो जाएगा। इसको बीच में से कट करिए, जितनी पक जाए उतनी को कट कर दीजिए और उस शाखा में से जो कल्ले निकलेंगे सभी पर अमरूद आएंगे। और आपका पौधा घर हो या बाग हो आपका, वो छोटे से ही फिर हेडबैक हो जाएगा। और इसका फ़ायदा सबसे बड़ा ये होता है कि उसकी जो अननेसेसरी शाखाएं बढ़ चुकी हैं उनके लिए भोजन की आपको बहुत आवश्यकता नहीं पड़ती, कम खाद में भी काम चल सकता है। पौधा छोटा रहता है, फलों पर पहुंच होती है, स्प्रे भी कम लगता है, खाद भी कम लगता है। खाद का तरीका वही है कि यहाँ से इसे लगभग दो फीट पर यहाँ पर आप खाद देंगे, इसको थोड़ा ऊंचा कर देंगे। ये देखिए, थोड़ा ध्यान से देखिए, इसमें ये क्लोजअप देखो, देखिए कितने ज़बरदस्त इसमें कल्ले फूट रहे हैं यहाँ। इन सभी टहनियों को हमें रखना है, लेकिन ध्यान ये रखना है कि हमें टहनी किस तरफ जा रही है उसको ध्यान रखकर जब ये थोड़े बड़े हो जाएं, अभी नहीं, जैसे यहाँ पे देखें तीन है, अभी नहीं छेड़ना इसको, ये छोटे छोटे हैं। इसके बाद हम इसकी जैसे ये हटा देंगे, ये हटा देंगे, तो इन पर एक जगह पर एक से नहीं रखेंगे। तो जब थोड़े बड़े हो जाएंगे आपको इनकी थिनिंग करनी है और इनकी बढ़वार करनी है। इसके बाद इस पर भरपूर अमरूद आएंगे। किसान साथियों, ये थी एक मेरी छोटी सी प्रस्तुति कि बहुत बड़े पेड़ को छोटा करने का क्या समय है। ये अति उत्तम समय है और इसके बाद फिर आप सर्दी की फसल ले सकते हैं, खुश रह सकते हैं। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।